घर में खाना बनाते टाइम हम कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान दें तो हम भी घर में एकदम रेस्टोरेंट जैसे खाना बना सकते हैं और वो भी फ्रेश रहेगा और हेल्दी भी। तो hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की रेसिपी हम बनाएंगे बूंदी का रायता, और वो भी एकदम सॉफ्ट और रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आएगा। और मैं कुछ चीज़ें ऐसी बताऊंगी जो कि वही गलती हम करते हैं जिसकी वजह से बूंदी का रायता हमारा ख़राब हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जिसके लिए मैंने बूंदी ले ली है, आप मार्केट से ले सकते हो या घर में भी बूंदी बना सकते हो। मैंने मार्केट की बूंदी यूज़ की है, जिसके लिए मैंने एक कप बूंदी ले लिया और उसे बाउल में डाल देंगे। देखिए एक कप के करीब बूंदी है और हम इसमें डालेंगे हल्का गुनगुना पानी। सबसे पहले हम गलती यही करते हैं कि पानी में भिगाते नहीं हैं, डायरेक्ट बूंदी डाल देते हैं। और पानी में भी भिगाते हैं तो नॉर्मल पानी से भिगा देते हैं, बट क्या हल्का गुनगुना पानी से बूंदी को भिगा के छोड़ देना है। इससे क्या दो चीज़ें होंगी वो मैं आगे आपको बताऊंगी। चलिए रायते के लिए मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने जीरा ले लिया है एक बड़ा चम्मच के करीब, और उसे भून लेना है। जीरा को एकदम काला होने तक भुनना है, मीडियम लो फ्लेम पे भुनेंगे। देखिए इस तरीके से काला हो गया। अब इसे गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद में मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच के करीब हींग, और इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे अच्छी तरीके से पीस के रख लेना है। अब ये देखते हैं बूंदी। बूंदी को मैंने दस मिनट के लिए रखा था। अब दस मिनट बाद इसको हम अच्छे से इसको पानी इसका निचोड़ लेंगे। इससे क्या होगा, एक तो इसका ऑयल निकल जाएगा जो कुछ होगा, और मार्केट की बूंदी है तो मसाले भी डले रहते हैं तो उसमें से मसाला भी कुछ निकल जाएगा। और तीसरी चीज़ क्या होगी, ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। बूंदी का रायता बनाते टाइम हमेशा ध्यान दें, बूंदी को पानी से ज़रूर धोना चाहिए और भी दस मिनट के लिए फुला देना चाहिए पानी में। डायरेक्ट बूंदी डालने से क्या होगा, उसमें क्या दही भी एब्जॉर्ब नहीं कर पाती बूंदी, और खाने में भी एकदम अच्छा नहीं लगता, टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और पानी में भिगाने से एकदम रेस्टोरेंट जैसे लगेगा और सॉफ्ट भी हो जाता है और काफ़ी हद तक ऑयल भी निकल जाता है इसका। देखिए सारी बूंदी को अच्छी तरीके से इसको हम निचोड़ लेंगे पानी इसका, और पानी को हम फेंक देंगे। देखिए ऐसे हो जाएगा बूंदी। और इसे फैला के हम थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे ऐसे। प्लेट में अच्छी तरीके से इसे फैला के छोड़ देना है। और फिर हम दूसरी साइड चलिए। बाउल ले लिया मैंने, मिक्सिंग बाउल ले लिया, उसमें डालेंगे हम दही। दही मैंने 500 ग्राम के करीब लिया हुआ है। आप जिस हिसाब से बूंदी लो उस हिसाब से दही ले सकते हो। मैंने एक कप बूंदी ली तो 500 ग्राम के करीब दही ले लिया है। और ये इसमें डाला आधा चम्मच चीनी और एक चम्मच नमक। रायता बनाते टाइम थोड़ी सी चीनी ज़रूर डालनी चाहिए, आधा चम्मच से भी कम, बट डालना ज़रूर चाहिए। उससे क्या इसका टेस्ट का बैलेंस अच्छा बना रहता है। अब हम इसको अच्छी तरीके से फेंटेंगे। देखिए एकदम बढ़िया से फेंटेंगे ताकि इसमें लम्स न पड़े रहें। और अब मैं इसमें डालूँगी पानी। पानी हम जितना दही लिए हैं उतना ही बराबर मात्रा में पानी भी डालना है। आप जैसा चाहो, अगर गाढ़ा बहुत ज़्यादा गाढ़ा चाहते हो तो कम पानी डालो, बट पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालना होता है, क्योंकि बूंदी डालेंगे तो बूंदी क्या वो पूरा पानी को एब्जॉर्ब कर लेगी और फिर बाद में रायता सूख जाता है, इसलिए पानी ज़रूर डालना चाहिए। और अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच के करीब काला नमक है और ये उतना ही काली मिर्च पाउडर है। और ये जीरा मैंने डाला जो हमने भून के रखा हुआ था, जीरा और हींग को, उसको मैंने कूट लिया था। अब इसे अच्छी तरीके से इसे भी मिला लेना है। आप इस रायते में पानी अपने हिसाब से डाल सकते हो। अगर दही गाढ़ी है तो बराबर मात्रा में पानी डालना है और दही पतली है थोड़ी सी तो कम पानी डालो, बट अब पानी ज़रूर डालना है इसमें। देखिए हमें गाढ़ा थोड़ा सा और लग रहा है तो इसलिए पानी थोड़ा मैं और डालूँगी इसमें। और अब इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। देखिए दही को अच्छी तरीके से फेंटना है, नहीं तो दही फेंटी नहीं रहती तो क्या बूंदी और दही अलग-अलग दिखती है और वो क्या टेस्ट भी अच्छा नहीं लगता और देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। अब मैं इसमें डालूँगी बूंदी जो हमने धो के रखी हुई थी, ये देखिए सारी बूंदी इसमें डाल देंगे। और अब इसे मैं अच्छी तरीके से इसे भी मिला लेना है।
देखिए इस तरीके से मिला के इसे हमें थोड़ी देर के लिए छोड़ना पड़ेगा, करीब दस मिनट के लिए मिला के और इसे ढक के हमें करीब दस मिनट के लिए छोड़ देना है। और फिर उसके बाद में हम रायते को खाने में यूज़ करेंगे। देखिए दस मिनट के करीब हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया डालूँगी, हरी धनिया ऑप्शनल है, आप डाल लो या नहीं भी डाल सकते हो, बट देखने में अच्छा लगता है। अब इसे अच्छी तरीके से ऐसे फिर से मिला लेना है। देखिए इतना पानी डालने के बाद भी देखो रायता एकदम गाढ़ा हो गया है और बूंदी ने काफ़ी एब्जॉर्ब कर लिया है पानी और दही को। आप ये रायते को एक से दो दिन तक यूज़ कर सकते हो फ्रिज में रख के, उससे ज़्यादा नहीं यूज़ करना है क्योंकि दही खट्टी हो जाएगी तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो कैसा लगा फ्रेंड्स बूंदी का रायता? अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना और शेयर भी करना, और चैनल पे जो नए हैं सो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।